राधा का रंग और काहना की पिछकारी, प्यार की रंग से रंग दो दुनिया सारी नमस्कार मैं हूँ आपके साथ मेखा कौशिक और होली का तियोहार जिसका सब को रहता है इंतजार ये तियोहार आगिया है इस तोहार के आते ही पूरा वातावरन खुशनुआ हो जाता है मानो चारो और नजर आने वाले रंग हमारे जीवन में घुल गए हो और हर जगहां उमंग उत्साहा नजर आता है इन रंगों के साथ आप कैसे इस बार होली मनाएं जानिये हमारे खास शो में और साथ ही साथ आपकी होली शोब रहे यही हम उमीद भी करते हैं तो चलिए शुरुवात करते हैं शो के दर्शिकों होली की शुरुवात होली का दहन के साथ होती है यानि कि पहले दिन होली का दहन होता है और फिर होली खेली जाती है रंगों में सराबोर नजर आते हैं लेकिन ये होली आपको होली का दहन के दिन आपको कैसे शुब महुरत में पूजा करनी है क्या विदी होनी चाहिए जिन बहुत सारे उपाय भी किय जाते हैं वो क्या हूँ रंगों के होली आप कैसे खेलें ये बताने के लिए हमारे साथ पंडित राजे शर्मा डॉक्टर राजे शर्मा हमार साथ मौजूद है तो वहीं पंडित पुर्शोत्म गौर्ड जी भी हमार ररे देश में मना आए जाती है तो कॉली का महत्त्या होता है सबसे पहले मनीं जी से जाते हैं से देखे होली का जो पावन पर्व है यह परव एक भाई-चा-डा आपसी समझ्यष आपसी विस्टों को मजबूत बनाने के ऐसे होली का परव को हम मनाते हैं ये जो होली का पर्व है इसमें समस्त प्रकार के एहम एहनकार बुराईयों को जला देना और अपने जीवन में आत्मेता अपने अपनत्व को अपना ना ही होली का पर्व है ये जो रंगों की बात हम करते हैं आप देख रहे हैं कि इस समय बसंत रितू का हश्वारम बजाता है और बसंत रितू के साथ देख रहे हैं कि सरसों के खेत गेहूं के खेत चने के खेत सब प्रकार के तरह तरह के रंगों से हमारी पूरी प्रकरती सजी धजी सी दिखाई दे इसका सबसे प्रतम भगवान को भोग लगाते हैं और मेगाजी वोग जो है अगनी के माध्यम से लगाए जाता है यग के रूप में किया जाता है तो हुली का धेन का मतलब है यग्ध एक सामुत यग्ध होता है और उसमें जो नए अनाज हमारा तयार हो के आ रहा है चाहिए Chanae hugsiya उसे पहले में वहान को आरपन करते हैं अरपन करनेके साथ और आपको की साथ में आपको यह भी बता दें कि ये होली के पावन परव पर विशेज तोर पर साधना से लिख करने का बहुत आच्छा अफसर होगता है इस उरहां बड़े बड़े विद्वान, बड़े बड़े तपस भी यग गहवन करके और अपनी साधना करते हैं आपको यह भी बताएंगे कि होली के पाउन पर पर किस तरह का मुरत और कब और कैसे आप क्या कर सकते हैं तो जैसे कि पंडी जी बता रहे हैं कि होली के दिन महुरत होता है बहुत को चुपाय भी आप कर सकते हैं पंडीजी सुबे से होली का तयोहार हालांकि अब तो होली की शुरुवाद हो चुकी है और लोग मना भी रहे है लेकिन होली का देहन वाला दिन हमें कैसे यह दिन व्यतीत करना है क्या कुछ खास दिन करना है देखे भारतिय संस्क्रति सामजिक महत्व और हमारा अध्यात में इस होली के परों से जुड़ा हुआ है लेकिन होले के पर में क्या कह से आमोध प्रमोध मौज और मस्ति यह होली की खास बात है असत्य पर सत्य की विजय मित्सक्त्रता पर मित्रता की विजय और पाप पर पुन्य की विजय यह है होली का देहार होले के तवहार के दिन क्योंकि पूरिमा होती है और पूरिमा का दिन हमारे लिए विश्येश रूप से बगवान विश्णु सत्य नारायन की पूजा करने का दिन होता है सत्य नारायन सत्य नारायन नारज जी पूजते हैं प्रभु इस कलियोग में मनुश्यों को वेद gleach प्रभू की बक्ति किस प्रकाप मिलेगी तो कहते हैं सत्य नारायन की पूजा और और उस नारायन की पूजा है दिन है फागुन मास की पूरिमा तिथी और उसी दिन हम होली का दहन करते हैं इसलिए सभी वक्त सुबह से नहाद होके तैयार होके सबसे पहले सतनायन की पूजा करें और शाम को जिस जगह होली का दहन होता है उस इस्तान पर जाएं और उस इस्तान पर जाकर अपने साथ जल का लोटा लेके जाएं नारियल लेके जाएं अभीर गुलाल लेके जाएं मिठाई फल लेके जाएं लॉंग और सुपारी लेके जाएं और साथ साथ उसके धान लेके जाएं चने का दाल ले गए ग्यहूं ले गए चावल ले गए सब इत्यादी लेकर आपको वहां पदारना जहां पर होली का देहन हो रहा है और आपको सबसे पहले वहां पर जाके जल होली के चारों तरफ परिक्रमा करते वे डालना है लेकिन आपको उल्ता चलना है सीधा ही चलते वे जल अर्पित नहीं करना है होली को ये सभी भक्ति याद रखें उल्टे चलते वे होली के चारों तरफ सबसे पहले जल छोड़े और जहां से आपने परिक्रमा शुरू की थी वहीं बैठ कर होली को सभी सामकरी अर्पित करें अर्पित करने के बाद वहां से कच्चे शूत को आप जरूर साथ में ले जाएगा और कच्चे शूत को परिक्रमा पदिक्ष्णा जो भी आप बोलते हैं वो करते वे आप उसको चारूर तरफ बांदेंगे बांधना नहीं है छोड़ना है गाठ नहीं लगानी है गाठ है खोलने का ही तो तेवार होली होता है तो गाठ तो हमें लगानी ही नहीं है इस तरह हमें बगवान की पूजा करनी है जब तक परला जवा मुझूद है तब तक उसकी पूजा कीजिए जी तो विधी आपको बता का देखिए मौरत की जब हम बात कर रहे हैं तो पुर्णमासी का प्रारंब दोपेर एक बज के तीस मेट से लेकर खेख शुकरवार के दिन बारा बज के अटालीस मेट तक पुर्णमासी रहेगा इस दोरान जब हुली का दहन होता है तो बद्रा रही तो होना चाहिए बद्र यदि होती है तो हुली का दहन निशेद मानते हैं इस दिन भद्रा की बात करें तो भद्रा दपैर एक बज के तीस मेट से लेकर के रात्री को एक बज के नौ मेट तक बद्रा रहेगी बगर सास्त्रों तो बात करें और सास्त्रों की सम्मत की बात करें तो हुली के देहन के है तो निशित्त काल में या फिर प्रदोष काल में ऐसे में यदी होता है तो आप घुली का द्धहन कर सकते हैं और पुछ काल की बात करें तो रात 9त के दो मिटट से लेकरके और भुड़ा गुज के मद्ध आप ngolikा दहन कर सकते हैं यही सास्थ रोक्त रहेगा आना कि कहीं लोग ही इसको नमानते हैं कि बद्रा रहित हो नमतलबाग मतलव हुआ रात के एक बचके 10 मिट बाद लेकिन ऐसा नहीं आप खुली का देन रात नौबस के दो मिट से लेकर रात सकते 14 मिट के मत्धिकर रहे यह सास्थ वर् क्योंकि प्रदोश्वयापनी पुर्णमासी है और निशितकाल के बाद साथ में पुछ्षकाल में जब बद्रा होती है तो आप उसका देहन कर सकते हैं ऐसे में एक बात ये दूसरी बात है कि होली के देहन के दौरान जैसा डुक्साबर कह रहे थे कि इस प्रकार से जो है ये प्यार और दुलार का ये कुश्यों का रंग लगाने का पर्व है और इसमें आपसी भाहिचारे को एक अगाड बनाने का ये दिन होता है तो खास तौर पर आपको बता दें कि इस बार ब्रश्पती देव जो है सेंगरासी का चंदरवान सब्तम भाव में देखता है या गजकेषरी योग जिनकी कुडली में होता है जिनकी जनम पत्री में होता है ऐसे लोग राजाओं की तरह जीवन जीते हैं और राजा ही होते हैं खास तोर पर घजकेषरी योग जिनको होता है वो प्रसासर में होते हैं आरजेस बनते हैं आईपीस बनते हैं ऐसे लोगों को तो यहां हमको घजकेशरी योग कल प्राप्त होगा घजकेशरी योग के दौरान के ऑठाव झरी का धहन हो रहा है इसलिए आपको स्वास्थ समंधी आँए बीमारियों से मुktि मिलेगी और शत्रों पर विजय प्राप्प्त होगा सम्कूर्ण प्रदेश और देश में यहा जो आप होली का दहन करते हैं, तो सभी लोग एक साथ होते हैं, विशेष द्यान अखने की बात है, जैसा अभी डौक साब ने कहा, कि उल्टी परक्रमा लगाने चाएंगा, लेकिन ये आठ उल्टी परक्रमा करते हुए, और होली के दहन के दोरान, जब होली शंत हो जाती है, तो वहां से अगनी लानी चाहता, और अगनी को लाकर के परंड़ा कहतेık पानी के स्थान पर या फिर जल के स्थान पर उसको लिजता पराज आप दूनते हैं, और फिर उस जो बहुती है, बहुती बन जाती है, उसको लाल कपड़े में, तीजोरी में आप अलमीरा मे लख इस इक साथ में आप उनकी वहां से जो जलतीवी भूली होती है उसकी राग को लाकर के और अपने घर में उसको रखने के साथ में आप महा मर्तुन जयका मंत्र हो खास तोर पर इसमें चुट्री कर देते हैं ये मंत्र बोला जाता है सही रूप में जी लोग मां मरतात बोलते हैं मां मरतात का मतलब मां मृतात मुझे अम्रत प्रधान तो म्रतात ना वोले क्योंकि इसमें हालन्त लगावा है आधिकान से लोगों गल्ती करते हैं, तो एसा बोल करके उसको भभूती को रखें, और जो गर में वी बीमार गत्पी है, ऐस्वस्त गत्पी है, उसका उसके तिलक लगाएं, उसको जल में थोड़ा सा डाल करके, और जिवया पर लगाएं, जिश्चित रूप से ओठीक हो जा हैज लोग घंजार करते हैं, और उससे अपना परेहन, हो रहेगा किजब आप वोली में अपने बाल सेखते हैं, बाल कहते हैं जो जो की बालना होता, उससे शेखते हैं, नया अनाज का भूग लगाने के बाद गर में लाते हैं, क्रप्पा करके पुर्ण मा्शी का बरत होता है, जह सही बात है, क्योंकि पुर्ण मानसी के दिन है, मगर अस बुर्ण के दौरान, आप नाले कोई बात नहीं, दूसरे दिन, और जिन लोगों बरतनी किया, उनको हुली के जो सेकी भी बाल, सेकवा चना, उस इसे घर में सभी को प्रशाद की रूप में दें इससे आप स्वस्त रहेंगे पॉस्तिक रहेंगे और ये संके देजता है ये आज से आप गरम भोजन ले सकते हैं यह परिवर्तन हुआ जी और ऐसे बहुत सारे उपाय भी होते हैं पंडी जी क्योंकि बहुत सारे लोग को यह परद्धी जाते हैं सुक्त शाते हैं और घर में शांती चाहते हैं तो आप दो लॉंग लीजिए फूल वाली और साथ में दो कपूर की गोली कपूर की गोली न में तो चौक वी ले सकते ज़रूरी नहीं आइओ ऑली लें और उसको मुठी में बन कीजिएगा सीधे हाथ की सुक्ति सभी भक्त गणमणा द्यान रखें सीधे हाथ की मुठ्थी में रखेंगा और परिक्रमा जब आप खोली का देहन होने के बाद जब भक्त पहला आज उसमें से बाहर आजाते हैं उसके बाद आपको यह किरिया करनी है इस बात का भी फूल वाली लॉंग होती हैं उनको अपने हाथ मे रखेंगा और परिक्रमा कीजिएगा होली की साथ वार आपको सीधा सीधा मंत्र बोलना है ओम नमो नाराइयना ओम नमो नाराइयना यह मंत्र आपको बोलते वे जाना हैं लेकिन आपका भीतर का मन अभी खाली है आप कह रहे हैं भीतर के मन से कि हमारे दुख दरिद्र संता और हमारे ग्रह की पीड़ा हमारे दुष्ट ग्रह है और हमें निरोगी काया प्राप्त हो और वो सभी इस अगनी में जलके स्वाहा हो जाएं और जब आप स्वाहा के बाद बुलें उसी तमें आपके हाथ में जो लॉंग और कपूर रखी हैं उसको आप अगनी में प्रुजलित कर दीजेगा ऐसा करने से आपके पास 15 से लेकर एक महिने के मद्ध आपको मैसूस होगा कि मेरी सभी समस्यां दीरे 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 समाप्त हो रही हैं इस तरह कीजिएगा एक बात मैं आपको और बता देना चाहता हूं अचारी जी नहीं बताई है और मैं थोड़ा सा उसको और आगे बढ़ाना चाहता हूं आचारी जी मेरे से बहुत ज्यादा ग्यानी है इसमें कोई शक नहीं है यह मैं उनको हाँ जोड़ के बात और बताना चाहता हूं कि हमें करना क्या है हमें जो आचारी जी ने कहा कि आपको राक और अगनी लेके घर आना हैं अगर किसी भक्त के घर में बहुत ही जगड़ा होता हो चारों कौनों से बहुत जोड़ जोड़ से आवाज आती हो और घर में शांती नहीं हो घर तो है लेकिन शांती नहीं है और यह होता है वास्तु दूश की कारण तो आपको अगनी लाके अगनी कौन में दक्षिड और पूर्व का कौना अगनी कौन कहलाता है वहाँ उसको लाके आपको रख देना है और एक रात वो वहीं रहेगा जब सुवे वो स्वीतल हो जाएगा ठंडा हो जाएगा तो आपको उसको अपने घर में अगर घंबलों में कोई जगह हो या कोई आपके पास वरक्ष इत्यादी हो उसकी जड़ में उसको डाल दीजेगा ये कारी अवश्य कीजेगा आपको बहुत लाब होगा खोली का तेवार रंगों का तेवार होता है और देखे बहुत सारे कैसे उपाएं हैं और अलग-अलग चीजों के लिए देखे धन के लिए बताया आपको परिवार में बहुत लड़ाई जगड़े हो रहे तो उसके लिए भी आपको बताया है क्योंकि होली का देहन कैसे आपको कूजा करनी है महुरत क्या है विधी क्या है लेकिन अगला दि पूजा लेकिन महीं जब व्यक्ति का ध्यान प्रभु के चरणम होता है तो वह योग बनता consek और ऐसे में आपको बताये के शुब मोरतम् शुब मोराद जेमं कल्यानम आरोग्यं सुबंब भूतू मैं कोई कारिक रते हैं तो उसके शुब परिणाम होते हैं ऐसे में शुब मोरत का बड़ा प्रावधान होता है, शाम की टाइम प्रदोश काल में आप होली का पूजन करें, लेकिन देहन की बात करें, तो रात को नौ बच के दो मिनिट से और रात को दस बच के चोदा मिनिट के मत करें, अब यहां मेगाजी ने प्रशन किया, अगले दिल, कैसे होली की पूजा के साथ, हम रंग का सुभारम करें, सबसे प्रथम आप गणपती को अपना रंग लगा करके शुभारम करें, हम यही हे रम्यमहेश पुत्र, भगवान शंकर के पुत्र गणपती हैं, और गणपती वीगन हरता है, वीगन हरता को आप गुलाल और राधा के बाद कशन को गुलाल लगाए हमारे भारत वर्ष में सास्त्रोक्त जब कोई विधान होता है तो इसके प्रड़ाम शुभ होते हैं यहां भगवान को गुलाल लगाने के बाद बड़े बुज्रकों के चर्णों में गुलाल लगाई जाती है और उसके बाद माता-पिता के चर्णों में लगाए और उनसे आशिवा ले करके और फिर होली का अपने दोस्तों में, अपने मित्रों में, अपने सालियों में, सालह सबस्क्राइब हैं इस दिल सकते हैं बाकि यह जरू रखें हमारी भारतीय धरमसंस्कृति नहीं हम अमरी रह कर के होलीका यह परव को खेला जाना चाहिए अमर्यादिश कोई भी कारियो मगर आपको मर्यादाव में रहकर करके को दिन की कैसे करनी है लेकिन होली पर राशी नुसार रंग कौन-कौन से बहुत ज्यादा समय पढ़नेजी है जल्दी से आप से जालना चाहिए सजब्सक्राइब मेश राशी के लोग पिले रंग करें ay min Straioni के लोग गया बॉन कापकि俺 पीले रंग का उपयोग करें और वर्षक राशी के लोग नीले रंग का उपयोग करें नीला और लाल रंग दोनों का उपयोग कर सकते हैं वर्षक राशी के लोग पुने देखें कन्या राशी का रंग हरा रंग होता है कन्या राशी का रंग हरा होता है इसलिए कन्या राशी करेंगे रश्यक राशी के लोग मैंने बताया लाल नीले रणका उपयोग रहेंगे गुरु आता है नाária वही गहरा भूरा नीला काला मैं नहीं कोंगा क यह रणका उपयोग आप लोग करें तो बहुत आनंद आएगा यही कुम्ब राशी वाले करेंगे और मिन राशी वाले पुनहें पीले रंका उपयोग करें पीले रंका उपयोग करने का अताथ पर यह है कि आप जिस राशी के हैं उस रंका उपयोग करें ऐसा नहीं है कि आप किसी को रंग लगाने जा रहे हैं पूछे मैंने कहा आप जिस राशी के उस राशी के रंग को लेके जाएं मैं सिर्फ इत्ता से कर रहा हूं जी ठीक है तो यह राशियों की बात हो गई और आपको आज हम नहीं क्योंकि बहुत ज्यादा समय हमारा पास है नहीं लेकिन कौन से आप को रंगों से खेलना है कैसे आपको द करते हैं हमारा ये खास प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा आपके लिए लाप्रद रहेगा और उमीद ये भी है कि ये रंगों का त्योहार आपके लिए बहुत सारी खुशिया उमंग उत्साहा लेकर आए और आपके अगर कोई रिष्टे बिगड़ गए है नाराज आपसे कोई है एक बाद फिर से इन रंगों के त्योहार पर मिलन आपका होता है फिलहाल के लिए हमारे खास शो में इतना ही देखते रहे हैं फर्स इंडिया न्यूज नमस्कार